best laptop for business के लिए in 2021 में अगर आप सर्च आउट कर रहे हो अगर आपका बेड़ी 40,000 है hand business के लिए ही आपको laptop चाहिए ये वीडियो मैं specially आपके लिए कर रहा हूँ तो start करते हैं बात करते हैं number 5 की तो number 5 की बात करते हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ मैं जो आपको laptop बताऊंगा वो दो categories के लिए बहुत ज़्यादा तगड़े होने वाले हैं सबसे पहले आता business के related दूसरा आता भी ऐजा अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग बात करते हो आपके लिए मैं बताने वाला हूँ तो बात करते हैं cd number 5 की number 5 पर यार मैंने रख़ा है hp fordink को तो यार बहुत बंदे ऐसे message करते हैं जिनको hp का ही laptop चाहिए होता है जिनको dell का ही laptop चाहिए होता है अगर आप भी उने में से आते हो तो भाई आप जा सकते हो hp fordink के और अगर मैं laptop की बात करूँ यह दो कलर में देखने को मिलता है black color में and silver color में black color में जाता सूट करता है अगर आप उसके और जाना जाते हो आप जा सकते हो डिस्प्ले क्वाल्टी आपको एवरेज देखने को मिलागी जो कि 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है तो चालीस अजार के बिड़री में आप इतना भी एक्स्पेक्ट नहीं कर सकते कि आपको डिस्प्ले को बहुत तगरी मिलागी बट इस के स्पैसिफिकेशन आपको सही मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूं आपको इंटीग्राइटरी ग्राफिक कार मिल जाता है उप्लेणी देखने को मिल जाएगा तो यहँ मै विटा देना जाते हूं जो पैसें की अकॉर्डिंग देखा जै आपको सही मिल जाते है लिंक मैंने प्रवाइड किया हूँ अगर आप चैवड करना जाते हैं अगर बात करते हैं नंबो फो की बात करूं नंबो फोर प्वे यार मैंने रखिए MY Notebook 14 को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले 2020 में बहुत लोगों ने पसंद किया बहुत लोगों ने परचेज किया इसकी build quality बहुत सही है, trackpad बहुत सही है, उसके बाद इसका touchpad भी आपको पर मिल जाता है, and display quality भी आपको सही मिल जाती है, plus point की बात करूँ, इसका जो battery life है, जब मतलब battery backup है वह बहुत आपको अच्छा मिल जाता है, आपको 10 hours का battery backup परवाइड कर देता है, ये laptop, जो कि कि किसी आप 10th generation के साथ मिलता है, and storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD का benefit यह हो तब अगर आप ज़्यादा डाट आफ गारा ट्रांसफर कर दो, वो जल्दी हो जाता है, as comparison किया जाए, HDD के साथ, ठीक है, graphic card की बात करूँ, आपक विंडो 10 मिल जाती है, battery life की बात, उनको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है, प्लस आपको 65W का fast charger देखने को मिलेगा, price की बात करूँ, इस laptop का price जोब आपको 41,000 के budget में देखने को मिल जाएगा, तो बई, main specification में आपको बता दिये, MI notebook 14, कि आपको laptop बहुत पसंद आने वाले, इसका minus point भी देखने को मिलता, minus point ये देखने को मिलता कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option तक भी नहीं मिलता, आपको 12GB तक भी नहीं देखने को मिलता, जो कि सच में एक minus पड़ आ जाता है, so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा, और कोई भी reason नहीं देखने क को मिलता, अब यहां की बात करते हैं, number 3 की, number 3 की बात कर लिया, number 3 पर मैंने रखा लिनोव आइडिया पेट स्लिम 3 को अगर इस laptop की बात करो, अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला, आपको 37,000 के budget में ये laptop देखने को मिल जाता है, plus इसके आपके लिए ही plus point आजाता है, अभी बात करते है, इसके main specification की, तो यह display की बातों को 15.60 plus display मिल जाती है, जो कि 16 refresh rate के साथ आती है, पर processor की बातों को i3 10th generation के साथ भी मिल जागा, 11th generation के साथ भी देखने को मिल जागा, जो भी लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, ठीक है, 10th generation भी बहुत अगड़ा है, 11th generation भी बहुत अगड़ा, i3 के साथ देखने मिल जाता है, जो भी आप करना है जाते हो, आप कर सकोगे, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है, अप गरेड़ आप 12GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 256GB SISD देखने को मिल जाती, graphic card की बात करूं, आपको integrated graphic card मिल जा तो यहर, main specification में आपको बता दिया, Lenovo IdeaPad Slim 3iKV, plus मैं आपको बतावा देना चाता हूँ, अगर आपका ability कम है, आपके लिए perfect deal हो सकते है, और इसका processor वगरा भी धगड़ा, तो भई, मैं आपको यह भी चीज़ कहा देना चाता हूँ, अगर आपने gaming करना है, आप इनी laptop पे इ minimum में चल जाना है, तो जो आपका experience है, वो बहुत तगड़ा हो जेगा, आप normally use कर सोगे, plus अगर आपने कोई heavy software भी यूज़ करना है, आप वो भी in laptop पे कर सकते हो, लेकिन मैं आपको gaming के लिए नहीं कहा रहा, because आपको graphic card इतना तगड़ा नहीं मिलता, आपको integrated graphic card मिलता है, so that और कोई भी reason नहीं है, आगे बात करते है, number two, number two की बात करें, number two पे यार मैंने रखिया, asus webbook ultra 15 को अगर इस laptop की बात करो, सबसे पहले आपको color बगारा बहुत सही लगने वाले है, उसके बाद ये slim and stylish design के साथ देखने को मिलता है, specification इसके भी पूरे loaded मिल जाते है, सबसे प आपको laptop बताऊंगो, सभी में आपको 16 refresh देखने को मिलेगा, processor की बात करूँ, आपको i3 11th generation के साथ मलता है, जो की latest processor है, तगड़ा प्रसाइस सारा, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते है, अपको 16GB तक कर सकते हैं, मैं आपको repeat कर देता हूँ, अगर आपने video editing करने हैं, क और भी जो smoothly आपका software है, वो चलेगा, ठीका है, प्लस आपको SSD देखने हो को मिलेगी, graphic card की बात करूँ, इसमें भी आपको integrated graphic card मिलता हूँ, प्रणी system की बातों को winter time मिल जाती, प्लस MS Office मिल जाता है, 2019 version, battery की बात करूँ, आपको 6-7 hours का battery backup provide कर देता है, प्राइस की बात करू आप इस laptop की और ही जाना, मैं और कोई भी आपको recommend नहीं करने वाला, आपको आगे बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको थोड़ा सा भी increase हो जाता, अगर आप 45,000 pay कर सकते हो, आप चल जाना, नब्बो बान की और मैं बात करूँ, इस पढ़ते हो, पढ़ते हो, कुछ भी करते हो, आपके लिए बहुत तगणा होने वाला है, तो बात कर लेते हैं, main specification की, A-series pair 5 के main specification की मैं बात करूँ, सबसे बहले display की बात करते हैं, आपको 14-inch full HD plus display मिल जाती, जो की IPS panel display, processor की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मलता है, storage की ब बात करूँ, आपको 8 hours का battery lack provide कर देता है, price की बात करूँ, इसका price आपको 45,000 के budget में देखनी को मिल जाएगा, तो यहार main specification मैं आपको बता दिये, A-series pair 5 के भी, अभी मैं आपको फिर से repeat कर देता हूँ, अगर आप extra pay कर सकते हो, आपके लिए profit हो सकता है, A-series pair 5, and अगर आ pack star pay नहीं कर सकते है, Asus Vivobook Ultra 15, आपके लिए बहुत good deal हो सकते है, and अगर आपका प्रेड कम है, 35,000 अगर आपका प्रेड है, तो बही मैंने आपको पहले बता दिया, Lenovo IdeaPad Slim 3i, आपके लिए perfect deal हो सकते है, इन 2021 में मैंने बहुत अगर आपको laptop उता है, जो की 40,000 के budget में पैसा व बेतना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना, उनको भी क्यातना कि चानको को दे सब्सक्राब वीडियो को कर दे लाक इने, इंस्ताग्राम फिक कले फॉलो, लिंक पका रहा है, आपको डिस्क्रिप्चिन बॉक्स में देखने को मेल जाए, उसको चाड़ कलना भी मिलते है, प्रश्णाशना थे लांग वीडियो को साथतों, थैंक यू!